Hello everyone, welcome back to my channel Mathematics is Mouj. My name is archanachauhan और आज आपके साथ मैं डिस्कस करूंगी कुछ special parallelogram from chapter 3 understanding quadrilaterals of class 8, right. So some special parallelograms, इसमें जो पहला नाम है that is rhombus. If a parallelogram has all the four sides equal then it is called a rhombus, ठीक है। तो ऐसा पैरेललोग्राम जिसके चारों साइड्स इक्वल हों उसको हम रोम्बस बोलते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, जो ए बी है, है ना, B C, C D, D A, these four sides are equal to each other. Okay, so properties of rhombus is what? A rhombus has all the properties of a parallelogram and a kite. Parallelogram और kite की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ थी वो सारी प्रॉपर्टीज़ रोम्बस में होती हैं। पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज़ क्या थी कि चारों साइड्स इक्वल होंगी, सॉरी चारों साइड्स में जो अपोजिट साइड्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल होंगे, एक दूसरे के पैरेलल होंगे, opposite angles are also equal, है ना। तो वो सारा प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर अप्लाई uh, होगा, ठीक है। Now next is the special property is that its diagonal are perpendicular bisector to each other. जो इसकी मेन प्रॉपर्टी है कि वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, है ना। तो A equals to E C and D equals to E B. Bisect का मतलब मैं कई बार बता चुकी हूँ, बाइसेक्ट मतलब exactly dividing in two equal parts, okay, and it makes an angle of 90 degree at the point of intersection of the diagonal. It makes an angle of 90 degree at the point of intersection of the diagonal. इस बात को समझते हैं। देखो ये रोम्बस है, आ, है ना, तो यहाँ पर जो ये एंगल फॉर्म हो रहा है बेटू, ये जो है 90 डिग्री का होगा, इनका कहने का मतलब ये है, ठीक है। एंड जो बाइसेक्टिंग वाली बात हो रही थी बेटा, तो उसमें जैसे अगर लेट सपोज ये ई है तो E D equivalent to E B and E C equivalent to A E, right, इस तरीके से हो जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि अगर रोम्बस की भी चारों साइड्स इक्वल हैं एंड स्क्वायर की भी चारों साइड्स इक्वल है, then what is the difference between rhombus and square. ये क्वेश्चन ऐसा है जो बहुत बच्चों को परेशान करता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखो जो स्क्वायर है और जो रोम्बस है, स्क्वायर आपका कुछ इस शेप का होता है, ठीक है, ये स्क्वायर है। तो स्क्वायर को देखने से क्या पता चल रहा है कि इसके जो ये एंगल्स हैं, है ना, ये सब कितने डिग्री के होते हैं, 90 डिग्री के होते हैं, ठीक है। इसमें ये, ये एंगल 90 डिग्री नहीं होता है, ठीक है, इट्स नॉट नेसेसिटी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। तो स्क्वायर और रोम्बस में क्या डिफरेंस है, स्क्वायर के जो ये कॉर्नर्स एंगल्स होते हैं, each angle is of 90 degree. Next is rectangle. A parallelogram with equal angles and equal opposite sides are called rectangle. ये साइड इसके इक्वल होगा, ये वाला साइड इसके इक्वल होगा एंड जो इसके चारों एंगल्स हैं वो 90 90 डिग्री के होंगे, ठीक है। इसकी प्रॉपर्टीज़ अगर चेक करें तो प्रॉपर्टीज़ में देखते हैं, इसमें opposite sides are parallel and equal. इसकी जो अपोजिट साइड्स हैं वो एक दूसरे के पैरेलल होती हैं एंड इक्वल होती हैं। And opposite angles are equal, सीधी सी बात है, ये भी 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है, ये भी 90 है और ये भी 90 है। एंड एडजेसेंट में, angles make a pair of supplementary, तो बेटा ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, तो डेफिनेटली दोनों को जब ऐड करोगे तो कितना मिलेगा, 180 degree, that will be supplementary. And diagonals are of equal length, ये बात ध्यान रखने वाली है, जो इसके डायगनल्स हैं, है ना, वो एक दूसरे के इक्वल होते हैं। Let suppose if it is A B C D, then it in this case A C equals to D B, ये हो जाएगा। Okay, and diagonal bisect each other, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। And all the four angles are of 90 degree, जो दोनों के, अ, चारों एंगल्स हैं इसके, वो कितने के होते हैं, 90 डिग्री के हो जाते हैं। ठीक है, नाउ बात करते हैं स्क्वायर की। A rectangle with all four equal sides is called a square. ठीक है, देखो ध्यान से देखो जरा, ये रेक्टेंगल था, है ना, और मैं अगर इसके चारों साइड्स इक्वल कर देती हूँ, है ना, चारों साइड्स अगर इक्वल कर देती हूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा, स्क्वायर मिल जाएगा, correct. So in that case A B equals to B C equals to C D equals to A D. Now what's are the properties? All four sides are equal, correct. Opposite sides are parallel, correct, है ना, क्योंकि ये पैरेललोग्राम है। Diagonals are of equal length, diagonals जो हैं सेम, uh, लेंथ के होते हैं। And diagonals are perpendicular bisector to each other, मतलब कि 90 डिग्री पर एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। And all the four angles are of 90 degree. अब यहाँ से देखो जरा, ये वाली जो प्रॉपर्टी है ना, लास्ट वाली, ये हमारी रोम्बस में नहीं थी। So this is the major difference between rhombus and square. तो इस बात को आप ध्यान से समझिए, स्क्वायर में और रोम्बस में एक ही फ़र्क है कि स्क्वायर के जो चारों एंगल्स होते हैं वो 90 डिग्री के होते हैं। Now solve exercise 3.4, question number 1, state whether true और फॉल्स। हमें बताना है कि जितने भी स्टेटमेंट्स हैं यहाँ पर ट्रू हैं या फॉल्स हैं। So first one, all rectangles are squares, all rectangles are squares. तो अभी अभी हमने प्रॉपर्टी डिस्कस करी है, है ना, all rectangles can not be squares. वहाँ पर क्या थी, कंडीशन थी क्या कि अगर रेक्टेंगल के सभी साइड्स इक्वल हो जाएँ तब वो स्क्वायर होगा, है ना। But we can't say every all rectangles are square, so this statement is false. ठीक है, सो क्या होगा, ये फॉल्स होगा। रीजन क्या देंगे, since squares have all sides are equal, correct. Now B is all rhombuses are parallelogram. जितने भी रोम्बस हैं क्या वो सभी पैरेललोग्राम्स होंगे? Yes of course it is true.
Why? Why it is true? Since in rhombus opposite angles are equal and diagonal intersect at midpoint. क्या बात समझ में आई कि जो रोम्बस है उसमें जो अपोजिट एंगल्स होते हैं वो एक दूसरे के इक्वल होते हैं एंड जो डायगोनल होते हैं वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं मिड पॉइंट पर। That's why all rhombus are parallelogram. This statement is true statement. Now come to see, all squares are rhombus and also rectangle. पूछ रहे हैं कि जितने, जितने भी स्क्वायर्स हैं क्या वो सभी रोम्बस हैं एंड वो रेक्टेंगल्स भी हैं? Yes, true. Why? Check करो, जितने भी स्क्वायर्स थे उसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज थी वो क्या थी? रोम्बस थी, but not a rectangle. But एक रेक्टेंगल नहीं थी, है ना, बट वो एक रेक्टेंगल नहीं था। स्क्वायर और रोम्बस की जितनी भी प्रॉपर्टीज थी सिमिलर थी। Okay, so that's why it's true. Now D part, D part is all squares are not parallelogram. बोल रहे हैं जितने भी स्क्वायर हैं क्या वो पैरेललोग्राम नहीं होते हैं? यस, फॉल्स, सभी पैरेललोग्राम नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? चेक करिए, सोचो ज़रा। मैंने अभी जो आपको इंट्रोडक्शन पार्ट दिया है उसे बताया था जितने भी स्क्वायर्स होते हैं वो सभी पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी फॉलो करते हैं, ठीक है, लेकिन <clears throat> सभी स्क्वायर्स पैरेललोग्राम नहीं होते हैं, जबकि होना क्या चाहिए? All squares are parallelogram because all squares have the same property of parallelogram. That's why it is false. Now E part, all kites are rhombuses. मतलब ही नहीं बनता, कैसे रोम्बस हो सकती है? काइट रोम्बस हो ही नहीं सकती, है ना। All kites do not have equal sides, है ना। काइट्स में क्या होते हैं, चारों साइड्स इक्वल थोड़ी ना होते हैं, जबकि रोम्बस में चारों साइड्स इक्वल होते हैं, तो काइट रोम्बस नहीं हो सकती। It's a false statement. Now F, all rhombuses are kites. All rhombuses are kites. So सोचो जरा, क्या जितने भी रोम्बस हैं क्या वो काइट हो सकते हैं? Yes, they can. How? सोचो कैसे वो हो सकते हैं kite? Since all rhombuses have equal sides, है ना, जितने भी रोम्बस होते हैं सबके इक्वल साइड्स होते हैं and diagonals bisect each other, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। That's why all rhombus can be kites. It's a true statements. Now G part, all parallelogram are trapezium. Parallelogram, सभी जितने भी पैरेललोग्राम्स हैं वो ट्रेपीजियम हो सकते हैं। ट्रू स्टेटमेंट है। कैसे? Trapezium has only two parallel sides. Trapezium has only two parallel sides. तो इसका मतलब जो पैरेललोग्राम है वो ट्रेपीजियम हो सकता है, ठीक है। इससे ये भी क्या होगा, ट्रू स्टेटमेंट होएगा। Now H part, all squares are trapezium.
Yes, it's also a true statement. Why? जितने भी स्क्वायर्स हैं उसमें हमारे चारों साइड्स इक्वल होते हैं एंड जो भी है उसमें टू पैरेलल लाइंस हमारे पास होती हैं। तो ट्रपीजियम में भी क्या है, टू पैरेलल लाइंस होता है, है ना। तो जितने भी स्क्वायर्स हैं वो ट्रपीजियम हो सकते हैं since all squares have also two parallel lines. That's why this statement is a true statement. Question number 2, identify the quadrilaterals that have four sides of equal length. Four sides of equal length कौन कौन से, क्वाड्रिलेटरल में होता है? सो इट इज़, uh, रोम्बस, है ना, पहला तो रोम्बस ही हो गया and second one square. Okay, ये दोनों में हमारे चारों साइड्स इक्वल लेंथ के होते हैं। Now B is four right angles, चारों राइट एंगल्स किस में होते हैं? दो ही है हमारे पास, एक तो स्क्वायर है and second one is rectangle. Okay, now question number 3, explain how a square is a quadrilateral. हमें बताना है कि कैसे एक स्क्वायर क्वाड्रिलेटरल हो सकता है, कैसे एक स्क्वायर क्वाड्रिलेटरल हो सकता है। So simply a square is a quadrilateral. I am writing the statement, A square is a quadrilateral if it has four unequal length of the sides. ठीक है, किस किस में हो सकता है स्क्वायर क्वाड्रिलेटरल? जब इसके पास चारों साइड्स इसके कैसे हो जाएं, अनइक्वल लेंथ के हो जाएं, तब ये क्वाड्रिलेटरल बन जाएगा। Okay, second part is a parallelogram. एक पैरेललोग्राम कैसे हो सकता है? A square is a parallelogram since it contains both pairs of opposite sides equal. ठीक है, चेक करिए, एक स्क्वायर पैरेललोग्राम कब होगा? जब it contains both pairs of opposite sides equal. ठीक है, जब स्क्वायर के दोनों ऑपोजिट साइड्स कैसे हों, इक्वल हो जाएं, तब क्या होगा, ये पैरेललोग्राम बन जाएगा। ठीक है, now next, next is third part. Third part, एक स्क्वायर रोम्बस कैसे हो सकता है ये हमें बताना है। So a square is already a rhombus. Square क्या है, एक रोम्बस ही है। Why? Since it has four equal sides. ठीक है, चारों साइड्स इसके इक्वल हो जाते हैं and diagonals bisect each other, bisect each other at 90 degree, है ना, 90 डिग्री पर एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं diagonals. Okay, now fourth one is a rectangle. एक रेक्टेंगल कब हो सकता है? ठीक है, तो एक स्क्वायर एक इस टाइप का पैरेललोग्राम है जिसमें जो उसका एडजेसेंट एंगल्स है वो कैसे हैं, राइट एंगल्स हैं, और जितने भी अपोजिट साइड्स हैं वो इक्वल हैं। ठीक है, so a square is a parallelogram. You can write a square is a parallelogram since having each adjacent angle a right angle and opposite sides are equal. चलिए come to next question now. Question number 4, name the quadrilaterals whose diagonals. हमें उन Quadrilaterals के नाम बताने हैं जिनके डायगनल्स बाइसेक्ट ईच अदर, है ना, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। So first one is bisect each other. देखो कौन कौन से पढ़े थे हमने, एक तो ऐसा रोम्बस था, है ना, first one is rhombus, and जो सेकेंड हमने पढ़ा था parallelogram, okay, and third one was, I think, it was, square, है ना, और एक हो सकता है आपका रेक्टेंगल। ठीक है, ये था फर्स्ट के लिए आंसर। ये हमारे पास चार Quadrilaterals हैं जिनके डायगनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। Now second part is are perpendicular bisectors of each other. Are perpendicular bisector of each other का क्या मतलब है? They are bisecting to each other at 90 degree. Okay, so we have only two here, rhombus and one more is square, है ना, ये दोनों हो सकते हैं। Now third one is are equal, है ना, जिसके डायगनल्स इक्वल हो तो एक ही है हमारे पास ऐसा, इट इज़ अ स्क्वायर और रेक्टेंगल। ठीक है, या तो एक स्क्वायर में हो सकता है या फिर एक रेक्टेंगल में। I hope it is clear to you. Now come to next question. Explain why a rectangle is a convex quadrilateral. हमने बताना है कि एक रेक्टेंगल क्यों एक कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल है। So its answer is very simple. क्यों? याद करो जो डेफिनेशन मैंने आपको कॉन्वेक्स की पढ़ाई थी वो क्या थी कि जितने भी इसके वर्टिसेस हैं और जितने भी इसके डायगनल्स हैं जो भी हम बनाते हैं वो इसके इंटीरियर में हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ से इसका डायगनल ड्रॉ करती हूँ तो ये सब क्या है, फिगर के बाउंड्री के अंदर में है। Okay, so what can we write, we can say a rectangle is a convex quadrilateral since its vertex are raised and both of its diagonals diagonal lie in its center. Uh, sorry, center नहीं, its interior, its interior. The right angle, explain why O is equidistant from A, B and C. So the dotted lines are drawn additionally to help you. ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक ट्रायंगल दिया हुआ है जो कि राइट एंगल ट्रायंगल है, है ना, और एक O मिड पॉइंट है opposite to the right angle, this is 90 degree angle, correct. तो उसने बोला है कि जो ADC है एक एडिशनल पॉइंट्स दिए हुए हैं हमारी हेल्प करने के लिए। तो देखो कैसे, एक बात हम यहाँ पर समझते हैं कि जो दो राइट ट्रायंगल हैं मिलकर क्या बनाते हैं, एक रेक्टेंगल फॉर्म करते हैं, करेक्ट। दो राइट एंगल राइट ट्रायंगल्स मिलकर एक रेक्टेंगल फॉर्म करते हैं, जहाँ पर O क्या है, इक्विडिस्टेंस है किस किस से, A B C and D से। क्यों? क्योंकि O एक मिड पॉइंट है दोनों डायगनल्स का रेक्टेंगल के, ठीक है। रेक्टेंगल में दो डायगनल्स होते हैं और रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी हमने स्टडी की है कि both the diagonals of rectangles are equal. So उस केस को मानते हुए क्या होगा, जो O होगा that would be mid point, ठीक है। So AC and BD are equal, diagonals दोनों इक्वल हो गए एंड इंटरसेक्ट एट मिड पॉइंट, दोनों कहाँ इंटरसेक्ट करते हैं, मिड पॉइंट O पर इंटरसेक्ट करते हैं। That's why O is the equidistant from A, B, C and D. Students, if you like my videos, uh, my teaching methodology and, um, notes, whatever I'm providing you, so, uh, kindly share, like and subscribe my channel. Thank you so much everyone.